Best browser for Android in 2024 2024 साल में ये जो ब्राउज़र मैं आपको बताने वाला हूँ, ये काफ़ी कमाल के होने वाले हैं। सबसे पहले इस ब्राउज़र का रेटिंग देखिए, फोर स्टार का रेटिंग है, जहाँ पे बस चार मिलियन चार मिलियन लोगों ने रिव्यू की है और इसको प्ले स्टोर के ऊपर से 500 मिलियन 500 मिलियन लोगों ने इंस्टॉल की है। ये कौन सा ब्राउज़र है, ब्राउज़र का नाम क्या है, ऑब्वियसली मैं आपको इस छोटे से वीडियो के अंदर दिखा दूंगा, तो इसी वजह से बोलूंगा वीडियो को बिना स्किप किए देख लेना। जैसे आप ब्राउजर को ओपन करेंगे, आपके सामने सिंपल सा एक इंटरफेस आएंगे, जहां पे आप कैसे कैसे काम करेंगे मैं आपको बता देता हूं। यहां पे अगर आप सर्च करते हैं कोई भी चीज, आप लोग इजीली यहां पे सर्च कीजिए, आपके सामने उसका रिजल्ट आ जाएंगे। एंड यहां पे आपके सामने ए डी करके ऊपर की तरफ एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, जहां पे अगर आप क्लिक कर देते हैं, यहां पे क्लिक करके आप लोग इसको ना ब्लॉक कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें एक्सप्लोर के ऊपर क्लिक करके ना, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं आपके फोन के ऊपर कितना जंक फाइल है, उसको आप इजीली यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। स्टेटस, व्हाट्सएप के लिए स्टेटस को इजीली इस ब्राउजर के द्वारा आप लोग सेव कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पर आप लोग स्पोर्ट्स मैचेस जो है वो क्रिकेट, फुटबॉल वो वगैरह आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, गेम खेल सकते हैं इस ब्राउजर के ऊपर। काफी तरीके की आपको यहाँ पे इंस्टेंट गेम दिखने के लिए मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर आप नीचे की तरफ ध्यान देंगे तो यहाँ पे आपको एक फाइल ऑप्शन दिखने के लिए मिलेंगे, इसके ऊपर अगर आप क्लिक कर देते हैं, यहाँ पे ना आपके सामने आपने जितने भी वीडियो, म्यूजिक, डॉक्यूमेंट, इमेजेस जो भी चीज आपने डाउनलोड की है वो सारे के सारे चीज यहाँ पे आपको दिखने के लिए मिलता है। और साथ ही साथ सबसे खास बात इस ब्राउजर के ऊपर मुझे ये लगे हैं, यहाँ पर से आप लोग इजीली जंक फाइल को क्लीन कर सकते हैं। अब बात किया जाए यहाँ पर आपके फोन के ऊपर कितना ऐप्स रन हो रहे हैं वो आपको दिखाते हैं, आपके बैटरी का लेवल क्या है वो आपको दिखाते हैं, आपके ब्राउजिंग डेटा कितना यहाँ पर इस ब्राउजर ने ली है वो आपको यहाँ पर दिखा देते हैं। एंड वीडियोस को आप लोग क्लीन कर सकते हैं, लार्ज यानी बहुत ज्यादा एमबी का फाइल कितना आपके फोन के ऊपर वो आप लोग देख सकते हैं। व्हाट्सएप के जितने भी बेकार के फाइल है वो आप लोग यहाँ से इजीली क्लीन कर सकते हैं। आपको नीचे की तरफ टैब ऑप्शन दिखने के लिए मिल जाएंगे, यहाँ पर आप लोग मल्टी टैबिंग कर सकते हैं। साथ ही साथ प्राइवेट ब्राउजिंग जिसे हम कहते हैं इनकॉग्निटो मोड इसके अंदर अवेलेबल है। आप लोग अगर चाहते हैं इनकॉग्निटो मोड को इजीली अवेलेबल करवा सकते हैं। नीचे प्लस बटन है, इसके ऊपर क्लिक करके आप मल्टी टैब को ओपन कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर हम बात करें मी के ऊपर जैसे क्लिक करेंगे ना, यहाँ पे आपको डार्क मोड दिखने के लिए मिल जाएंगे। अगर आप चाहते हैं डार्क मोड को एनेबल करना, इजीली यहाँ पर आप लोग डार्क मोड को एनेबल डिसेबल कर सकते हैं। साथ ही साथ इस ब्राउजर के ऊपर आप लोग साइन इन कर सकते हैं जीमेल से। एंड सेटिंग्स के ऊपर जैसे गाइस क्लिक कर देते हैं, यहाँ पर सर्च इंजिन आप लोग बदल सकते हैं। गूगल के साथ जाना आपके लिए बेहतर होगा। फॉन्ट साइज यानी आपके अक्षर का साइज आप लोग ज्यादा या फिर कम कर सकते हैं। डाउनलोड के ऊपर क्लिक करके आप लोग डाउनलोड फोल्डर को यहाँ से चेंजेस कर सकते हैं। अब बात किया जाए यहाँ पर आप लोग कितना डाउनलोड एक साथ करना चाहते हैं वो भी यहाँ पर आप लोग बदल सकते हैं। इसके अंदर क्लियर डाटा करने की यानी जितने भी आपके डेटा है वो सारे के सारे स्कैनिंग होकर ऑटोमेटिकली क्लीन करने की आपको ब्राउजिंग हिस्ट्री के साथ साथ सारे रिकॉर्ड क्लीन करने की ऑप्शन दिया जाते हैं। अब ये जो एप्लीकेशन है आप लोग प्ले स्टोर के ऊपर चले जाना, ये जो Phoenix Browser है आप लोग इजीली इसको इंस्टॉल कर सकते हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और हम प्ले स्टोर के बाहर कोई भी एप्लीकेशन आपको नहीं दिखाते हैं और ये कोई पेड प्रमोशनल वीडियो नहीं है। इस चैनल के ऊपर हम प्ले स्टोर के टॉप से टॉप एप्लीकेशन आपके लिए रिव्यू करते हैं, तो मेक श्योर गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके हमें मोटिवेट करना ताकि इन फ्यूचर ऐसी कंटेंट हम आपके लिए बना पाएं।